जल शक्ति विभाग के डेली वेजर कर्मचारियों द्वारा अपनी मांगों को लेकर की जा रही हड़ताल आज लगातार ग्यारहवें दिन भी जारी रही। जल शक्ति विभाग में काम कर रहे कर्मचारियों का कहना था कि विभाग में काम करते हुए उन्हें कई वर्ष हो गए हैं, फिर भी उन्हें पक्का नहीं किया गया है। उन्होंने मांग की है कि उनकी नौकरी पक्की की जाए और उनके हक में मिनिमम वेजेज एक्ट लागू किया जाए। उन्होंने कहा कि अगर उनकी मांग पूरी नहीं हुई तो वे अपना प्रदर्शन और हड़ताल जारी रखेंगे।
रिलीज करो, रिलीज करो, रिलीज करो, पेंडिंग वेजेस रिलीज करो, रिलीज करो, रिलीज करो, पेंडिंग वेजेस रिलीज करो, रिलीज करो, रिलीज करो। गवर्नर साहब होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। आज जो हमारी काम छोड़ स्ट्राइक है वो ग्यारह दिन हो गए हैं लगातार चलते हुए, लेकिन एल जी प्रशासन हमारी मांगों के ऊपर सीरियस नहीं है। कल भी हमें हमारे डी सी jammu श्रीमती अवनी लवासा जी की तरफ से बुलाया गया था, लेकिन आज तक जितनी भी दस ग्यारह सीटिंग्स हुई हैं, हमें ऐसा लगता है कि jammu कश्मीर प्रशासन आज भी डेली वेजर को कुछ देने के लिए तैयार नहीं है। सिर्फ और सिर्फ टाइम मांगा जाता है और डिमांडें पूछी जाती हैं। मुझे समझ नहीं आता कि हम लगातार पच्चीस सालों से जो मेमोरेंडम सबमिट कर रहे हैं, आखिर उनको आज तक स्टडी क्यों नहीं किया गया। प्रशासन को यही पता नहीं है कि डेली वेजर की डिमांडें क्या हैं। मेरी एल जी प्रशासन से भी यही रिक्वेस्ट है कि अभी हम बिना कुछ लिए वापस जाने वाले नहीं हैं और तमाम डेली वेजर साथियों से मेरा ये अपील है कि अपने अपनी इस आंदोलन को और ज़्यादा मजबूत करें और ज़्यादा तेज़ करें। और जो jammu के हमारे डेली वेजर साथी हैं, जैसे सिटी वन के हैं, city two, mechanical south, mechanical north और प्रोक्योरमेंट और रूरल, ये जो भी साथी हैं, सोमवार सुबह दस बजे वो बीसी रोड कॉम्प्लेक्स में पहुंचे और सरकार के खिलाफ जोरदार नारेबाजी करके सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाने की कोशिश करें। और सरकार के लिए हमारा स्पष्ट संदेश है कि जब तक हमारी रेगुलाइजेशन नहीं होगी ये आंदोलन आगे बढ़ता जाएगा। और जैसे दो दिन पहले पुल बंद हुआ था, ऐसे ही कभी ट्रेन की पटरियां भी बंद हो सकती हैं अगर प्रशासन इसके ऊपर गंभीर नहीं होता है तो। हमारी साफ और स्पष्ट नीति है, जब तक रेगुलाइजेशन नहीं तब तक ये आंदोलन खत्म होने वाला नहीं है।
For more updates, do subscribe our YouTube channel and don't forget to hit the bell notification icon. And if you are watching this video on Facebook, do follow our Facebook page.